हेलो, स्वागत है आपका फिर से मेरे चैनल पर। तो आज के क्लास में हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं profit and loss appropriation account का एक और नया केस। तो सिचुएशन देखिए क्या होने वाली है हमारे पास। अभी तक अभी तक हम लोग जो क्वेश्चंस करते आ रहे थे उसमें कभी तो ऐसा हो रहा था कि हमारे पास बेसिक प्रॉब्लम्स आ रही थी कि हमारे पास profit गिवन था और हमें उस profit को डिस्ट्रीब्यूट करना होता था पार्टनर्स के बीच में, interest on capital, salary, remuneration, commission, कुछ हम रिजर्व के रूप में भी बचा लेते थे और फिर कुछ हमें यानी कि फर्म को इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग भी मिल जाता था। दूसरा फिर हमने केस देखा था कि आफ्टर और बिफोर की कभी कभार हमारे पास सिचुएशन आ जाती थी, ठीक, आफ्टर और बिफोर की सिचुएशन हमारे पास आ जाती थी कभी कभार, ठीक। तो अब हम देखते हैं ज़रा कि कभी कभार ऐसा होगा कि आपके पास ना profit की शॉर्टेज हो जाएगी, यानी कि आपके पास जो profit अवेलेबल होगा ना उसका बंटवारा करने के लिए वो कम होगा। तो इसको कैसे करेंगे, इस टाइप की सिचुएशन को हम कैसे सॉल्व करेंगे, तो चलिए देखते हैं फटाफट से। तो पहले मैं फॉर्मेट बना लेता हूँ, उसके बाद हम लोग क्वेश्चन पढ़ना स्टार्ट करते हैं। तो profit and loss appropriation account for the year ended, जो भी डेट गिवन होगी आप लिख लेंगे। पर्टिकुलर्स, अमाउंट, पर्टिकुलर्स और अमाउंट। देखिए क्वेश्चन क्या गिवन है, Sonu and Monu started a partnership firm, यानी कि दो पार्टनर हैं और उन लोगों ने अपनी पार्टनरशिप फर्म स्टार्ट की है। And they introduce a capital of rupees two lakh each, और दोनों ने कितने रुपए लगाए हैं, दो दो लाख रुपए लगाए हैं। एज पर पार्टनरशिप डीड, यानी कि हमें पार्टनरशिप डीड में क्या गिवन है कि इंटरेस्ट ऑन कैपिटल मिलेगा ट्वेंटी परसेंट, ठीक। तो हम यहाँ पे एक वर्किंग प्रिपेयर कर लेते हैं, सोनू और मोनू। तो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल सोनू और मोनू को कितना कितना मिलेगा, तो देखिए दोनों का दो ही लाख कैपिटल है और बीस बीस परसेंट, यानी कि चालीस हज़ार रुपये और चालीस हज़ार रुपये इंटरेस्ट ऑन कैपिटल मिल जाएगा, ठीक। फिर क्वेश्चन में बोला है कि सैलरी हमें देनी थी सोनू को फाइव थाउजेंड पर क्वार्टर। अच्छा ठीक है, तो हमें सैलरी देनी थी सोनू को फाइव थाउजेंड पर क्वार्टर। अच्छा, अब ये क्वार्टर क्या होता है? देखिए, एक क्वार्टर होता है आपका तीन महीने का और साल में आपके चार क्वार्टर होते हैं, यानी कि इसको हर क्वार्टर में सैलरी मिल रही है पाँच पाँच हज़ार रुपये, यानी कि साल में चार बार मिली होगी, तो टोटल बीस हज़ार रुपये सोनू को सैलरी मिली है। फिर मोनू को सैलरी मिल रही है यहाँ पे five thousand per annum. Per annum का मतलब उसको साल में केवल पाँच हज़ार रुपये की सैलरी मिलेगी। ठीक, फिर हमें बोला है यहाँ पे कि फर्म ने profit कमाया है छब्बीस हज़ार रुपये। फर्म ने कितना profit कमाया? छब्बीस हज़ार रुपये। तो अब सबसे पहले हम लोग यहाँ पे लिख लेते हैं profit by profit and loss account bracket में नेट profit कितना कमाया? छब्बीस हज़ार रुपये। तो अब ज़रा आप एक चीज़ यहाँ पे एनालाइज करिए, सोनू को टोटल कितने रुपए मिल रहे हैं? साठ हज़ार रुपये। और इसको टोटल कितने मिल रहे हैं? पैंतालीस हज़ार रुपये। मैं इस क्वेश्चन में एक हल्का सा जस्ट चेंज करता हूँ कि इंटरेस्ट ऑन कैपिटल मैं इनको दस परसेंट देता हूँ, ठीक, वो थोड़ी सी कैलकुलेशन सिंपल हो जाएगी और आपको और बेटर समझ आएगा। ठीक, तो मैंने इंटरेस्ट ऑन कैपिटल कर दिया जस्ट टेन परसेंट, तो इनका अब ये टोटल कितना मिल जाएगा? चालीस हज़ार रुपये, और इसको मिल जाएगा पच्चीस हज़ार रुपये। ठीक, जस्ट मैंने हल्की सी कैलकुलेशन सिंपल करने के लिए करा है, बाकी वैसे भी हो सकता है। ठीक, तो अब देखिए सोनू टोटल कितने रुपए लेगा? चालीस हज़ार रुपये, और मोनू टोटल कितने रुपए लेगा? पच्चीस हज़ार रुपये। तो अब हमारे पास profit कितना अवेलेबल है? छब्बीस हज़ार रुपये। बताओ चालीस हज़ार और पच्चीस हज़ार क्या हम दे पाएंगे इनको? जी बिल्कुल नहीं। तो इस टाइप की सिचुएशन में अब आप क्या करेंगे बताओ? अब तो profit कम पड़ गया, लेकिन हमें profit तो देना ही देना है ना इनको। ठीक, अब क्या करें, मोनू को दे देते हैं पूरे छब्बीस हज़ार रुपये, पच्चीस हज़ार पूरे दे देते हैं मोनू को और एक हज़ार इसको दे देते हैं, कम से कम एक का तो पूरा मिल जाए profit. ठीक, या एक काम करते हैं दोनों को इक्वल इक्वल बांट देते हैं। तो मैं बताऊं ये गलत तरीका है। क्यों? क्योंकि अगर आपने इसको पूरे पैसे दे दिए, सोनू बोलेगा कि भाई मैंने किसका मतलब कुछ काम ही नहीं करा, आपने तो मेरे को profit दिया ही नहीं। या हम दोनों को अगर इक्वल इक्वल दे देंगे तो देखो जरा तेरह तेरह हज़ार रुपये अगर आपने दोनों को दे दिए तो क्या होगा, कितना बचेगा?
देखिए अब मोनू तो बोलेगा चलो मेरे को फिफ्टी परसेंटेज के फॉर्म में अगर हम लोग जाने, मोनू बोलेगा मेरे को तो फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा मिला, और ये तो बोलेगा मेरे को तो फिफ्टी परसेंट से कम मिला। कहाँ इक्वालिटी हुई? इसका मतलब तो इसको ज़्यादा मिला और इसको कम मिला ना, ठीक। तो ये भी तरीका क्या है, गलत है, क्योंकि अगर आप इनको इक्वल देंगे ना तो परसेंटेज में वो फिगर इक्वल नहीं आएगी। बेशक आप यहाँ अमाउंट के फॉर्म में आप बेशक इक्वल कर रहे हैं। तो इस टाइप की सिचुएशन जब भी आपके पास आएगी तो आप सबसे पहला काम क्या करेंगे कि पार्टनर जो जो चीज़ मांग कर रहे हैं वो सब आप ऐसे वर्किंग में शो करेंगे कि यहाँ पे इंटरेस्ट ऑन कैपिटल भी मिल रहा है, ठीक, चलो यहाँ पे सैलरी भी मिलेगी इनको, ठीक। सपोज इनको कमीशन मिलता तो जिसको कमीशन मिलता आप वो भी लिखते, ठीक। रेमुनरेशन चाहिए किसी को तो आप वो भी दे देते, ठीक। तो आप ये सब काम करते और फिर फाइनल ऐसे आप एक जवाब निकालते कि टोटल पार्टनर्स को कितना कितना मिल रहा है, तो सोनू को इतना मिल रहा है, मोनू को इतना मिल रहा है। तो अब हमें इसकी रेशियो निकालनी पड़ेगी, हमें देखना पड़ेगा ये किस रेशियो में डिमांड कर रहे हैं। तो ये किस रेशियो में डिमांड कर रहे हैं, आप इसको रेशियो में कन्वर्ट करेंगे तो सबसे छोटे से छोटी फिगर आपकी कितनी आएगी, एट रेशियो फाइव, ठीक। तो ये आपकी रेशियो आएगी। अब आप profit को इस रेशियो में डिस्ट्रीब्यूट करेंगे, ये वाला profit. सपोज कभी कभार ऐसा होगा कि आपको इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग भी मिल जाएगी, तो आप इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग लिखेंगे और दोनों profit को ऐड करेंगे, फिर इस रेशियो में डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। अच्छा, अब हम इसको किस रूप में करें, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल के रूप में, सैलरी के रूप में, किस रूप में करें? तो ना ना, आप इसको इसमें से किसी भी नेम के रूप से नहीं करेंगे, आप डायरेक्ट यहाँ पे लिखेंगे टू profit ट्रांसफर, डायरेक्ट आप कर देंगे इनटू पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट, ठीक, सोनू और मोनू। तो टोटल profit हमारा था छब्बीस हज़ार। अगर इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग होता तो हम भी उसको ऐड करके यहाँ पे फिर डिस्ट्रीब्यूट करते, ठीक। तो इस रेशियो में करिए डिस्ट्रीब्यूट, आठ और पाँच तेरह, तेरह की इससे डिवाइड करेंगे तो आएगा आपका दो, और दो की इससे करेंगे तो सोनू को मिलेगा सोलह हज़ार रुपये, और इसको मिलेगा कितना, इसको मिलेगा आपका दस हज़ार रुपये, ठीक। और आप टोटल डिस्ट्रीब्यूट करेंगे यहाँ पे छब्बीस हज़ार रुपये। तो देखिए ऐसा करने से इफेक्ट क्या आएगा, सोनू ने टोटल कितने मांगे थे, चालीस हज़ार रुपये, और मोनू ने मांगे थे टोटल पच्चीस हज़ार रुपये। लेकिन हमारे पास profit अवेलेबल नहीं था तो हमने इसी की रेशियो निकाली और जो profit अवेलेबल था इसी रेशियो में डिस्ट्रीब्यूट कर दिया, जिसमें से सोनू को मिला कितना, सोलह हज़ार रुपये, ठीक, और मोनू को कितना मिला, दस हज़ार रुपये, ठीक। तो अब इसको करिए ज़रा कितना आएगा, चालीस हज़ार में से अगर सोलह हज़ार जाएगा तो चौबीस हज़ार बचेगा और यहाँ पे बचेगा पंद्रह हज़ार। अब आप ज़रा इनकी ये परसेंटेज ज़रा निकालने की कोशिश करिए कि कितना आएगा।
तो अब आप इसकी परसेंटेज देखिए निकालते हैं कि आखिर ये जो मोनू को मिला सोलह हज़ार और ये मिला दस हज़ार, कहाँ इक्वल अमाउंट के फॉर्म में तो इसको ज़्यादा मिल रहा है और इसको कम मिल रहा है, लेकिन परसेंटेज में फिगर ज़रा हम लोग चेक करते हैं। तो देखिए सोलह हज़ार चालीस हज़ार, ठीक, इसको परसेंटेज में निकालते हैं। तो सोनू को मिला है कितना, चालीस परसेंट। किसको मिला ये, सोनू को। अब देखिए मोनू का निकालते हैं ज़रा कि मोनू को आखिर कितने परसेंट मिला। तो मोनू को दस हज़ार मिले थे पच्चीस हज़ार में से, तो उसका परसेंटेज निकालते हैं। तो देखिए चालीस परसेंट, यानी कि इन लोगों ने जितने की भी डिमांड करी थी दोनों को कितने कितने परसेंट मिले यहाँ पे, चालीस चालीस परसेंट का ही यहाँ पे क्या आया है, डिफरेंस आया है। ठीक, कितना परसेंट का डिफरेंस आया है, चालीस चालीस परसेंट का। तब हम कह सकते हैं कि हाँ हमने profit को इक्वली डिस्ट्रीब्यूट करा था। अगर हम डायरेक्ट इस अमाउंट के फॉर्म में कर देते थे ना तेरह हज़ार रुपये, तब आपका ये गलत तरीका होता। ठीक, तो हुआ क्या इस क्वेश्चन में कि हमने डिस्ट्रीब्यूट तो इतना ही करा ना, चालीस हज़ार रुपये, ओ छब्बीस हज़ार रुपये ही करा हमने डिस्ट्रीब्यूट। भाई ऐसा क्यों? क्योंकि हम ज़बरदस्ती नहीं कर सकते कि हम इनको चालीस हज़ार दे दें, इसको पच्चीस हज़ार रुपये दे दें। नहीं, ये पार्टनर है, ठीक, इन्हें profit होगा तो ही मिलेगा, अगर नहीं होगा तो नहीं भी मिलेगा। ज़बरदस्ती नहीं करेंगे profit देने के लिए। ठीक, ये तो ऐसी वाली बात हो गई कि जेब में आपके पड़े हैं दस रुपये और आप सोच रहे हो कि सौ रुपये की चीज़ खरीद लो, पॉसिबल नहीं है, क्योंकि आप सौ ही रुपये खर्च कर पाओगे। याद है वो पहली क्लास जहाँ पे हमने नेट profit का डिस्ट्रीब्यूशन करना सीखा था, तो जितना हमारे पास अवेलेबल होगा ना हम उतना ही कर सकते हैं, उससे ज़्यादा हम खर्च नहीं कर सकते। हाँ, लेकिन अगर यही पार्टनर के अलावा और किसी को देना होता ना, तब हमें वो करना ही करना पड़ता है एक्सपेंसेस। सपोज अगर हमने मैनेजर को कमीशन नहीं दी तो ये नहीं चलेगा, ये हमें देना ही देना पड़ेगा। It is a charge against profit. हमें इंटरेस्ट ऑन लोन हमें देना ही पड़ेगा, हमें रेंट अगर हो, ठीक, चार्ज अगेंस्ट, तो हमें वो देना ही देना पड़ेगा। ये पार्टनर्स हैं, इनमें बटेगा तो केवल profit जितना अवेलेबल है उतना ही, इससे ज़्यादा नहीं बट सकता profit. ठीक, तो उसके लिए हमें इस तरीके से इस क्वेश्चन को क्या करना पड़ेगा, सॉल्व करना पड़ेगा। कंप्लीट है आज की क्लास।